राजस्थान में चुनाव से पहले कांग्रेस का आज दो बड़े झटके लगे हैं। प्रदेश सचिव रामलाल चौधरी कांग्रेस छोड़कर बसपा में शामिल हो गए हैं, जबकि राजस्थान राज्य विप्र बोर्ड के चेयरमैन महेश ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। माना जा रहा है कि दोनों नेताओं ने टिकट नहीं मिलने से नाराज होकर ये निर्णय लिए हैं। बसपा रामलाल चौधरी को सांगानेर से प्रत्याशी बना सकती है। बसपा प्रदेश अध्यक्ष भगवान सिंह बाबा ने ऐसे संकेत दिए हैं। महेश शर्मा ने अपने इस्तीफा मुख्यमंत्री Ashok Gehlot को भेजा है। उनके इस्तीफे का पत्र भी सामने आ गया है। उन्होंने पत्र में इस्तीफे की वजह तो नहीं बताई, लेकिन कहा जा रहा है कि वो पार्टी द्वारा टिकट नहीं दिए जाने से नाराज चल रहे थे। चर्चा है कि महेश शर्मा Jaipur की मालवीय नगर सीट से कांग्रेस से टिकट मांग रहे थे, लेकिन पार्टी ने मालवीय नगर से अर्चना शर्मा को अपना उम्मीदवार बनाया है। अर्चना शर्मा यहां से पिछली दो चुनाव हार चुकी हैं, लेकिन इसके बाद भी कांग्रेस ने उन्हें ही टिकट दिया है। कहा जा रहा है कि इसी कारण महेश शर्मा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। विरोध का सिलसिला जारी। कांग्रेस की पहली सूची जारी होने के बाद विरोध का सिलसिला जारी है, जबकि बीजेपी में दूसरी सूची जारी होने के बाद सियास बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। दोनों ही दलों में पुराने नेताओं का विरोध प्रदर्शन जारी है। जिन लोगों का टिकट कटा वो तो नाराज हैं ही, साथ ही वो भी नाराज हैं जिन्हें उम्मीद थी पार्टी इस बार उनको मौका देगी, लेकिन लिस्ट में अपना नाम नहीं देखने के बाद अब ऐसे लोग निर्दलीय चुनाव लड़ने का मन बना रहे हैं तो कई पद से इस्तीफा भी दे रहे हैं। इसी कड़ी में रविवार को कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा है। वहीं विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने रविवार को अपने प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी कर दी है। दूसरी सूची में पार्टी ने Jaipur शहर के किशनपोल से अमीन कागजी, आदर्श नगर से रफीक खान और सिविल लाइंस से प्रताप सिंह खाचरियावास को फिर से प्रत्याशी बनाया है। दिलचस्प बात यह है कि अमीन और और रफीक खान के विरोध को दरकिनार करते पार्टी ने फिर से उन पर दाव खेला है। इन दोनों के खिलाफ अन्य दावेदारों ने मोर्चा खोल रखा था। अमीन कागजी के विरोध में Jaipur से दिल्ली तक प्रदर्शन हो चुके हैं। हालांकि तीनों ही सीटों पर बीते चुनाव में कांग्रेस ने जीत दर्ज की थी। बीते चुनाव में किशनपोल सीट पर अमीन कागजी ने भाजपा के मोहनलाल गुप्ता को शिकस्त दी थी। सिविल लाइंस में प्रताप सिंह खाचरियावास ने अरुण चतुर्वेदी और आदर्श नगर में रफीक खान ने भाजपा प्रत्याशी अशोक परनामी को चुनाव हराया था।
अब तक पाँच प्रत्याशी घोषित। इधर Jaipur शहर की दस सीटों में से अब पाँच सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा हो चुकी है। इससे पहले शनिवार को पहली सूची में मालवीय नगर से अर्चना शर्मा और सांगानेर से पुष्पेंद्र भारद्वाज के नाम के घोषणा हुई थी। अब इन सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा का इंतजार। वहीं शहर की हवामहल, बगरू, झोटवाड़ा, विद्याधर नगर और आमेर विधानसभा क्षेत्र में प्रत्याशियों की घोषणा का इंतजार है। माना जा रहा है कि तीसरी सूची में इन सीटों पर प्रत्याशी घोषणा हो सकती है। हवामहल बगरू में पेंच फंसा। सूत्रों की माने तो हवामहल और बगरू में प्रत्याशी चयन को लेकर पेंच फंसा हुआ है। हवामहल से महेश जोशी और बगरू से गंगा देवी को लेकर शीर्ष नेता ही एकमत नहीं हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि इन सीटों पर फैसला बाद में किया जाएगा।